अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Uzma Rizwan kitchen. आज की रेसिपी आलमोस्ट सबकी फेवरेट है। मैं बना रही हूँ mutton nihari. आप बाहर जाकर खाते हैं, मेरी रेसिपी को फॉलो करें। बाज़ार से ज़्यादा मज़े की nihari घर पर बनेगी। वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। डेढ़ कप ऑयल लेंगे। nihari में ऑयल थोड़ा ज़्यादा डालते हैं। एक बड़े साइज़ का प्याज ऐड करेंगे। प्याज को लाइट ब्राउन कर लेंगे। प्याज लाइट ब्राउन हो गया है, निकाल लेंगे। प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, नौ से दस लहसुन के जवे, थोड़ा सा पानी डालकर ब्लेंड कर लेंगे। उसी ऑयल में प्याज, लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे। साथ ही बकरे के गोश्त का मछली वाला हिस्सा एक किलो ऐड करेंगे। गोश्त को छः से सात मिनट तक फ्राई करेंगे। इसी रेसिपी को फॉलो करते हुए आप बीफ और चिकन की nihari भी बना सकते हैं, लेकिन चिकन में पानी कम यूज़ होगा। गोश्त को छः से सात मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। नमक हाफ टेबल स्पून या फिर टेस्ट के मुताबिक, लाल मिर्च powder half tablespoon, paprika powder half tablespoon, ये तीखी नहीं होती, इससे कलर अच्छा आता है। सौंफ वन टीस्पून, सौंठ यानी खुश्क अदरक वन टीस्पून, ज़ीरा हाफ टी स्पून। इन तीनों चीज़ों का मैंने पाउडर बना लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर दो मिनट भुनाई करेंगे ताकि मसाले जले ना। अच्छी तरह से भुनाई कर ली है। अब इसमें तीन लीटर पानी ऐड करेंगे। मीडियम फ्लेम पर एक से डेढ़ घंटा लगेगा पकने में। कवर कर देंगे, दरमियान में चेक करते रहिएगा। गोश्त गलने में टाइम लगेगा, तब तक nihari masala रेडी कर लेते हैं। साबुत खुश्क धनिया वन टेबल स्पून, साबुत काली मिर्चें हाफ टी स्पून, ज़ीरा हाफ टी स्पून, जायफल आधा टुकड़ा, जावित्री एक टुकड़ा, दो पिपली, चार सब्ज़ इलायची, दो बड़ी इलायची, चार लौंग, दो दालचीनी, एक बादियान का फूल, एक तेज़पात। ग्राइंड कर लेंगे। मसाला ग्राइंड हो गया है, अब इसको छान लेंगे।
दो कप पानी लेंगे, हाफ कप गंदम का आटा मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि कोई लम्स ना रहे। दोनों चीज़ें रेडी हैं, ये आगे जाकर यूज़ होंगी। गोश्त को पकते हुए तकरीबन सवा घंटा हो गया है। अब चेक कर लेते हैं, गोश्त गल गया है, तकरीबन एक लीटर पानी रह गया है। अब गंदम का जो आटा रेडी किया था वो ऐड करेंगे। चम्मच मसलसल हिलाते रहना है। अगर आपको लगे कि आटा डालने से ये ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आप पानी गर्म करके थोड़ा सा और डाल दें, लेकिन आटा डालने के बाद इसको आठ से दस मिनट पकाना ज़रूरी है। आटा डालकर आठ मिनट पका लिया है। अब इसमें nihari masala जो रेडी किया था वो ऐड करेंगे। थोड़ी सी निहारी लें और मसाला इसमें मिक्स कर लें। इस तरह मसाला डालने का मकसद ये है कि मसाला निहारी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। अगर हम ड्राई मसाला ऐड करेंगे तो एक जगह पे इकट्ठा हो जाएगा, अच्छी तरह मिक्स नहीं होगा। मसाला डालकर मज़ीद एक मिनट कुक करें। अब इसको लो फ्लेम पर कवर कर दें जब तक ऑयल ऊपर ना आ जाए। तकरीबन पंद्रह मिनट बाद ये देखें ऑयल ऊपर आ गया है। थोड़ी सी तरी अलहदा कर लेंगे। जब सर्विंग बाउल में डालेंगे तो तरी ऊपर डालेंगे। सुपर डिलीशियस nihari की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। फीडबैक लाजमी दें कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। बारीक कटी हुई अदरक, बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्च, फ्रेश धनिया, लीमू से इसकी टॉपिंग करेंगे। निहारी बनाते हुए उसमें कभी भी खटास यूज़ नहीं करते, लीमू आखिर में यूज़ करते हैं। ये देखें गोश्त कितनी अच्छी तरह से गल गया है। निहारी में इतना ही गोश्त गला हुआ होना चाहिए। दुआओं में याद रखिएगा। आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।